जी बिल्कुल, इंडिया की टीम नो डाउट बड़ी अच्छी टीम है।
है और ओवरऑल ये देखा जाए तो ये वर्ल्ड T20 नंबर वन बन गए हैं।
इसी तरह जैसे ही रोहित शर्मा के पास कैप्टनसी आई, उसने ये कर दिखाया।
Hello everyone, this is your host Faisal Umar और आप देख रहे हैं public reaction show. गाइस, एक न्यू लेटेस्ट अपडेट आई है। आईसीसी ने T20 ranking जारी की है जिसमें इंडियन टीम जो है उन्होंने छः साल बाद इंग्लैंड से फर्स्ट पोजीशन छीन के नंबर वन बन गई हैं। उन्होंने वेस्ट इंडीज़ को थ्री ज़ीरो से वाइट वॉश किया था और ये इंडियन टीम के लिए बहुत बड़ी अचीवमेंट है। रोहित शर्मा की कैप्टनसी में बहुत ज़्यादा बड़ी अचीवमेंट है कि उन्होंने इतना अरसा गुजारने के बाद वो नंबर वन हो गए हैं दोबारा से। तो इस पर पाकिस्तानी पब्लिक जो है वो क्या कहती है इंडिया की टीम की अचीवमेंट पे, उनका क्या रिएक्शन है, आए जाने उनसे। अभी आईसीसी ने T20 रैंकिंग्स जो हैं वो जारी की हैं नई लेटेस्ट, जिसमें छः साल बाद इंडिया की टीम जो है नंबर वन आ गई है और उन्होंने वेस्ट इंडीज़ को थ्री ज़ीरो से वाइट वॉश करने की वजह से वो पॉइंट्स ऊपर आए हैं और वो नंबर नंबर वन हो गई हैं।
okay.
इस पर आपका क्या रिएक्शन है?
जी बिल्कुल, इंडिया की टीम नो डाउट बड़ी अच्छी टीम है और बड़ा ऑल the जो थ्रू आउट वो अच्छा परफॉर्म कर रही है और वो डिज़र्व भी करती थी। आपको पता है कि वो पहले नंबर पे आना उनका हक बनता था।
देखें, स्पोर्ट्स में कोई भी अचीवमेंट किसी भी टीम के लिए बहुत बड़ी होती है और ओवरऑल ये देखा जाए तो ये वर्ल्ड T20 नंबर वन बन गए हैं और ये इसमें बहुत बड़ा एरा था जिसमें छः साल का आप जैसे क्या कह रहे हैं। तो स्पोर्ट्समैनशिप यही होती है कि कोई भी, चाहे आपके वो अगेंस्ट हो, कोई कोई भी मुल्क हो, कोई भी कंट्री हो, तो उसको अप्रिशिएट करना चाहिए। आखिरकार उसने इसके पीछे बहुत ज़्यादा स्ट्रगल की होगी, इसके बाद उसको ये अचीवमेंट मिली है। तो ये बहुत अच्छा इनिशिएटिव है और स्पोर्ट्समैन के लिए भी ये बहुत ज़्यादा एक आप कह सकते हैं कि स्पिरिट वाली चीज़ है कि बंदा दूसरों से सीखे, चाहे अपने मुखालफिन से सीखे। So it's a very good initiative कि उन्होंने बहुत स्ट्रगल की है और इंग्लैंड से उन्होंने जो पोजीशन जो है वो चेंज की और नंबर वन बन गई है।
देखें, ये सबसे ज़्यादा बात होती है कैप्टनसी की और ऊपर टीम मैनेजमेंट की। इससे पहले जो कैप्टनसी थी या चली आ रही थी वो थी विराट कोहली के पास, और रोहित शर्मा जो कि आईपीएल में भी आप देख रहे थे उसकी कैप्टनसी जो कि बहुत ही अच्छी थी और वो टीम को मैनेजमेंट को साथ लेकर चल रहे थे। इसी तरह जैसे ही रोहित शर्मा के पास कैप्टनसी आई, उसने ये कर दिखाया।
आज ही रैंकिंग अपडेट हुई है, तो इस अचीवमेंट पे आपका क्या कहना है इंडियन टीम के लिए?
नहीं, बिल्कुल वो डिज़र्व करते हैं। उन्होंने मेहनत की है काफ़ी अरसे से, उनकी अच्छी जो है वो फॉर्म नहीं रही, लेकिन उन्होंने रिसेंटली काफ़ी स्ट्रगल किया है, इसलिए वो जो है वो डिज़र्व करते हैं। क्योंकि
वेस्ट इंडीज़ को थ्री ज़ीरो से वाइट वॉश किया।
बिल्कुल, जो भी मेहनत करता है वो डिज़र्व करता है। तो they are the best side in the Asia and in the world.
तो हर प्लेयर ही करता है, लेकिन जो अपने स्ट्रगल करता है, मेहनत करता है, अच्छी परफॉर्म करता है, वही टॉप पर आती है टीम। तो हर टीम की यही कोशिश है कि हम हमारा मतलब नाम आए, हम टॉप पर आए। लेकिन ये मेहनत करने से ही आएगा। जिस तरह भी मतलब इंडियन टीम बिल्कुल परफेक्ट मेहनत प्लेयर कर रहे हैं।
इंडियन टीम ने मेहनत की है।
मेरे ख्याल में जो वर्ल्ड कप में इंडिया ने जो परफॉर्मेंस किया था वो अच्छा नहीं था, लेकिन मेरे ख्याल में जो कैप्टनसी में चेंजेस आई है, विराट कोहली की जगह जो रोहित शर्मा है, तो इसकी कैप्टनसी की वजह से मतलब मेरे ख्याल में उन्होंने ये अचीव किया होगा। जी।
तो ये कितनी बड़ी अचीवमेंट है, छः साल बाद मतलब कि आप नंबर वन बने हैं।
देखिए, रैंकिंग में नंबर वन बनना मतलब बड़ी कोशिश की बात होती है, एक बड़ा अचीवमेंट होता है, तो इसलिए मतलब ये छोटी बात नहीं है रैंकिंग। और ट्वेंटी जैसा मतलब शॉर्ट फॉर्मेट में फर्स्ट नंबर पे आना बहुत मुश्किल होता है, तो ये एक मतलब बड़ा अचीवमेंट है इंडिया के लिए।
इंडिया के लिए ये काफ़ी अरसा हो गया था, छः साल हो गए थे जो उनकी टी ट्वेंटी की टीम है वो नंबर वन नहीं हो रही थी, तो ये कैस कितनी अचीवमेंट है और इसमें रोहित शर्मा अब कैप्टन है, रोहित शर्मा का कितना किरदार है इंडिया को नंबर वन लाने में?
मैं समझता हूँ जी पिछले दो तीन सालों में जो क्लैशेस चल रहे हैं, कोहली आउट ऑफ फॉर्म है और रोहित शर्मा और कोहली के दरमियान भी काफ़ी वो चपकलश चल रही थी। इस वजह से जब भी मैं समझता हूँ किसी भी टीम में या किसी भी ग्रोह में, किसी भी कौम में जब आपस में क्लैश आ जाता है, सुप्रीमेसी का रोला पड़ जाता है, तो वो एक दूसरे फिर वो हारना शुरू हो जाती है। यही मसला था पिछले दो तीन सालों से चल रहा है जनाब कि जनाब कोहली और शर्मा के दरमियान आपस में बन रही नहीं रही थी, इसलिए मैं समझता हूँ कि वो हार रहे हैं। और अब वो कोहली तीनों फॉर्मेट से उतर गया है, अब शर्मा बन गया है, तो मैं समझता हूँ कि अब उनकी टीम में काफ़ी चेंजिंग आ रही है और अच्छी परफॉर्म कर रही है।
के सारा जो है क्रेडिट जा रहा है रोहित शर्मा को। रोहित शर्मा की कैप्टनसी और टीम मैनेजमेंट की वजह से उन्होंने ये अचीवमेंट की है।
देखें, रोहित शर्मा नो डाउट आपको पता है कि वो कितना आउट क्लास प्लेयर है, ठीक है। जो आउट क्लास प्लेयर होता है वो हो, ये नहीं हो सकता कि वो एक अच्छा कैप्टन भी हो। इसी तरह कोहली के बारे में भी कहते थे कि वो एक अच्छा प्लेयर है लेकिन एक अच्छा कैप्टन नहीं है। तो माइट भी ये कहीं ना कहीं ये चीज़ फॉल कर रही होती है कि आपका लक भी होता है कि आप अच्छा परफॉर्म भी कर जाएं और वो जो परफॉर्मेंस है वो टीम बेस पे हो और वो टीम को क्लिक कर जाए और वहाँ से टीम जीत जाती है। तो इसमें काफ़ी हद तक रोहित शर्मा देखें उसने बड़ी स्ट्रगल की है, स्ट्रगल के बावजूद उसको वो कैप्टनसी मिली है और बड़े अरसे बाद मिली है।
देखें, जो भी परफॉर्मेंस होती है उस पर कप्तान का रोल तो अहम ही होता है, ठीक है। तो इसमें उनका जो भी टीम है तो कैप्टनसी जो है वो मेजर फैक्टर होता है हर टीम की विनिंग पे जो है वो कैप्टन का काफ़ी।
आपकी नज़र में कितनी बड़ी अचीवमेंट है? मतलब पाँच छः साल स्ट्रगल की उन्होंने, वो मतलब दूसरे तीसरे चौथे नंबर पे थे, फर्स्ट आने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन आखिरकार उन्होंने कामयाबी हासिल कर ली है। तो क्या चीज़ें हैं जो उन्होंने इंडियन टीम ने इम्प्रूव की हैं और नंबर वन बन गए?
क्योंकि जो है ना वो रिसेंटली अभी उनके नया प्लेयर प्रमोट हुए हैं तो उनको सेटल होने में काफ़ी टाइम लगा, तो अब वो सेट हो चुके हैं, तो इसलिए जो है ना वो, क्योंकि पहले पुराने प्लेयर थे तो उनकी परफॉर्मेंस अच्छी थी और इंडियन टीम टॉप पे थी। तो जब एक शफलिंग होती है, चेंज चेंजेस आते हैं टीम में, तो ज़ाहिर सी बात है, तो इसलिए उन्होंने स्ट्रगल किया है। तो अभी न्यू टैलेंट सामने आया तो वो अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं, इसलिए उन्होंने विन किया है।
तो मैं समझता हूँ उनकी बहुत अच्छी कारकर्दगी है और वो मैं T20 वर्ल्ड कप भी आ रहा है 2022 वाला, उसमें भी अच्छा खासा वो खेलेंगे, लेकिन मैं समझता हूँ पाकिस्तान को वो हरा नहीं सकते। ये मेरी अपनी ऑब्जर्वेशन है।
2022 का T20 वर्ल्ड कप आने वाला है, उसमें इंडियन टीम का कॉन्फिडेंस ज़्यादा बढ़ेगा इस तरह जिस तरह अब उन्होंने वाइट वॉश किया है वेस्ट इंडीज़ को, इंग्लैंड से पोजीशन छीन ली है।
देखिए, ये तो सीरीज़ है, सीरीज़ में तो बहुत बड़ी अचीवमेंट होती है। अगर कोई मैच, सिंगल मैच भी आप किसी से जीते हैं अपनी अपोजिट टीम से, तो वो भी आपको बड़ी अचीवमेंट होती है और उसमें बड़ा स्पिरिट मिलता है कि आपने इस टीम को दोबारा किस तरह डिफीट करना होता है। तो रोहित शर्मा की कैप्टनसी में तो ओवरऑल एक दो तीन सीरीज़ जीत चुके हैं और अच्छी टीम से, वर्ल्ड क्लास टीम से वो जीत चुके हैं। तो ये इससे ज़ाहिर बात है इंकरेजमेंट मिलेगा उन्हें वर्ल्ड वर्ल्ड कप में, और वो पिचेज़ को यूज़ कर रहे हैं जिस पिचेज़ में उन्होंने जाके खेलना है। तो I think it's a very good initiative.
Rohit Sharma जो है उनका एक्सपीरियंस बहुत ज़्यादा है, वो एक्सपीरियंस बहुत ज़्यादा है। दूसरा मुंबई इंडियंस में जैसे उसको देखा जाए तो मुंबई इंडियंस को वो ऊपर लेके आया है कैप्टनसी की वजह से, और उसकी वजह से अब जैसे ही उसको वो कैप्टनसी मिली है या वो इख्तियारात मिले हैं तो उसने वो वहाँ पे अच्छी अचीवमेंट की है।
जो 2022 का वर्ल्ड कप है उसमें फ़ायदा होने वाला है इंडियन टीम को, ये उनका कॉन्फिडेंस बहाल हो गया है कि वो एकदम से ती, तीसरे चौथे पे थे तो इंग्लैंड को क्रॉस करके नंबर वन पे आए हैं।
जी, तो उन्होंने अपना माइंड सेट कर रहे हैं कि हमने मतलब टॉप पर आना है, वो स्ट्रगल कर रहे हैं जैसे उन्होंने प्लानिंग की है, तो इसी लिहाज से वो अब परफेक्ट टीम बन जाएगी, अब टॉप पे आ रही है।
क्या मैसेज देना चाहेंगे इंडियन पब्लिक और इंडियन टीम को इस अचीवमेंट में?
आ, मैं पूरी बीइंग अ ह्यूमन बीइंग्स मैं पूरी इंडियन कौम को जो है वो इस पर बहुत ज़्यादा मुबारकबाद दूंगा कि उनकी टीम्स जो है वो दिन ब दिन जो है अच्छा खेल रही है और उनकी रैंकिंग जो है वो बेहतर हो रही है। तो मैं इसमें कोई पॉलिटिकल जो है एरर है वो उसको नहीं लाऊंगा, क्योंकि मैं एक स्पोर्ट्समैन हूँ तो मैं स्पोर्ट्स को लाइक करता हूँ। ये हमारे दरमियान में पाकिस्तान और इंडिया के मैचेस भी होने चाहिए। यहाँ पॉलिटिकल सिस्टम से आप नुकसान हो रहा है, आप लोगों का हो रहा है, ना कि पॉलिटिक्स का हो रहा है। तो हमें चाहिए कि ये बाउंड्रीज़ वगैरह को हम लोग कट ऑफ कर दें, हमारे मैचेस होने चाहिए, सीरीज़ होनी चाहिए जैसे दूसरे ममालिक के साथ होती हैं। So very congratulation to the nations of India.
पहली तो बात है मैं कंग्रेचुलेशन कहना चाहता हूँ, और दूसरा ये कि मुझे उम्मीद है कि वो इस चीज़ को लेकर आगे इन फ्यूचर लेके अच्छा चलेंगे और इसको मेंटेन।
पाकिस्तानियों को और ज़्यादा मज़ा आएगा इंडियन टीम के साथ मैच खेलने में।
हाँ, उम्मीद तो है, हमें हमेशा इस चीज़ का इंतज़ार रहता है कि पाकिस्तान और इंडिया का कब मैच होगा और हम इसका मज़ा ले पाएँ।
चलें, वर्ल्ड कप T20 में मिलते हैं इंडिया के साथ।
Okay, thank you.